Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan GK के Current Affairs में आज हम बात करेंगे सेकंड पोर्शन की। फरवरी महीने के इंपॉर्टेंट जो भी आर्टिकल्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं, उनके बारे में अभी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन जो आपको पता है ही कि अगर आप स्टैटिक पोर्शन के नोट्स परचेज करना चाहते हो, स्टैटिक पोर्शन की प्लेलिस्ट के बारे में आप डिटेल ले सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। साथ में अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है PDF फॉर्म में, तो आप Rajasthan geography, history, art and culture, political and administrative setup, ये तो राजस्थान के हो गए, और World Geography RAS mains के अकॉर्डिंग अभी तक प्रिपेयर्ड ये सारे के सारे कंटेंट रेडी हैं। आप नोट्स परचेज कर सकते हो। और परचेज करने के लिए सिंपली आपको telegram channel ज्वाइन करना है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, और वहाँ पर एक पिन message है, उसको फॉलो कर लोगे तो सिंपल मेथड्स फॉलो करके आप ईजीली नोट्स अवेल कर सकते हो। ठीक है, तो चलिए अब चलते हैं आज के अपने जो सेकंड पोर्शन है फरवरी मंथ के इंपॉर्टेंट जो भी न्यूज़ है राजस्थान एसोसिएटेड, उनकी बात करने के लिए। फर्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ है मेरा घर मेरा स्वर्ग, my home my paradise. ये एक टाउनशिप स्कीम स्टार्ट की गई है जिसमें स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अपनी तरफ से सीनियर सिटीजन्स जो हैं राजस्थान में रहने वाले, जिनकी उम्र 60 साल या उससे ज़्यादा है, उनको एक अपार्टमेंट फैसिलिटी अवेल कराई जाएगी। साथ में हॉस्पिटल फैसिलिटी का भी ध्यान रखा जाएगा कि आसपास में कोई हॉस्पिटल फैसिलिटी हो, और ये अपार्टमेंट्स बनाए जाएंगे कोई भी रेजिडेंशियल कॉलोनी के आसपास में। ठीक है, तो बेसिकली ये जो मेरा घर मेरा स्वर्ग स्कीम है, या फिर आप ये टाउनशिप स्कीम की बात करें अपन, तो इसके बारे में रिकमेंडेशन की गई UNFPA के द्वारा, जिसको हम बोलते हैं यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड। तो उसके हिसाब से स्टेट गवर्नमेंट को ये रिकमेंडेशन दी गई कि जो आप आपके यहाँ पर सीनियर सिटीजन्स हैं, इनके रहने की व्यवस्था की जाए, तो उसके लिए टाउनशिप स्कीम स्टार्ट की जा रही है, जिसका नाम है, ये रिकमेंडेशन दी तो किसने, ये ध्यान रखें आप। और दूसरा स्कीम का नाम है मेरा घर मेरा स्वर्ग। ठीक है, आप इसमें देखोगे अगर बिल्डर जैसे ही इन अपार्टमेंट्स का कंस्ट्रक्शन शुरू करेगा तो कुछ पोर्शन का उनको जो फ़ी है उसमें रिलैक्सेशन मिलेगा, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। इससे क्या होगा कि जो बिल्डर्स हैं वो भी अट्रैक्टेड फील करेंगे। अगर टोटल इंडिया की पॉपुलेशन का हम देखें कि सीनियर सिटीजन्स की पॉपुलेशन कितनी है, तो टोटल पॉपुलेशन का 8.6% है इंडिया में, और टोटल पॉपुलेशन का अगर सीनियर सिटीजन्स की बात करें इंडिया राजस्थान में कितने हैं, तो वो है 7.5%। तो ये डेटा आप याद कर सकते हो, एक तो ये चीज़, दूसरा रिकमेंड किसने किया, तीसरा ये स्कीम, और चौथा ये स्कीम है किससे एसोसिएटेड। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है स्कॉच सिल्वर अवार्ड से रिलेटेड। ये स्कॉच ग्रुप के द्वारा दिया जाता है, और अब की बार देखोगे जो राजस्थान में जो इंप्लीमेंट हो रहा है स्वच्छ भारत मिशन रूरल, ठीक है, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण, उसको 20 फरवरी 2021 को स्कॉच सिल्वर अवार्ड दिया गया है। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, वन लाइनर आंसर सीधा का सीधा कई बार पूछ लिया जाता है, तो याद रखें आप। अच्छा, फिर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक आ जाता है, that is India justice report 2020। 2020 की जो इंडिया जस्टिस रिपोर्ट आई है उसमें राजस्थान की जेलों को फर्स्ट रैंक मिली है। मतलब कि राजस्थान में जेल एडमिनिस्ट्रेशन ने बहुत अच्छा काम किया है, इसके चलते उनको इंडिया जस्टिस रिपोर्ट में 2020 के साल के लिए फर्स्ट रैंक दी गई है। इसके बाद में राजस्थान के बाद में दूसरे नंबर पे आया तेलंगाना, जिसको सेकंड रैंक मिली है। आप देखोगे कि 2019 की जो रिपोर्ट आई थी ना इंडिया जस्टिस रिपोर्ट, उसमें इंडिया की रैंक थी 12वीं और ट्वेल्थ रैंक से इंप्रूव करके फर्स्ट रैंक पे आना मतलब बहुत ही अच्छे एफर्ट्स लगाए गए हैं। आगे चलते हैं। इसके अलावा राजस्थान की जो जेलें हैं, यहाँ का जो मैनेजमेंट है, एडमिनिस्ट्रेशन या ओवरऑल राजस्थ जेल्स ऑफ राजस्थान की बात करें तो इनको 10 में से 6.32 मार्क्स मिले हैं। तो ये अपने आप में इंडिया में फर्स्ट रैंक गेन करने के लिए स्कोर रहा राजस्थान का। आप देखोगे कि ये जो रैंकिंग दी जाती है इसके पीछे देखा जाता है कि जेलों में फंक्शनिंग कैसी होती है, कार्यप्रणाली कैसी है, ऑक्यूपेंसी कितनी है जेल में, कितने इनमेट्स रह रहे हैं, कितने कैदी रह रहे हैं, कितनी कैपेसिटी है और उसके कंपैरिजन में, ठीक है, इनोवेशन कितना लाया जा रहा है, वहाँ पर कितने वेरिएशंस किए गए हैं, वहाँ पर जो इनमेट्स रह रहे हैं उनकी रहने की व्यवस्था के हिसाब से, वर्कलोड कितना है जेलों पे और बेसिक एमिनिटीज़ की फैसिलिटी कितनी ज़्यादा है। तो इन सारे की पिलर्स को ध्यान में रख करके ये इंडिया जस्टिस रिपोर्ट पब्लिश की जाती है। आप देखोगे राजस्थान की जो जेल्स हैं उनकी ऑक्यूपेंसी रेट पिछली बार रिपोर्ट जब आई थी तब 102% थी, मतलब रहने की व्यवस्था 100 जनों की, पर रह रहे कितने थे, 102 जने। अब वो रिड्यूस के होकर के कितनी हो गई, 94। मतलब अब 100 जनों की अगर व्यवस्था है तो केवल 94 जने ही अभी जेल में हैं। तो ये चीज़ क्या शो करता है कि इंडिया राजस्थान की जो जेलों ने है वो अपनी ओवर ऑक्यूपेंसी को बहुत हद तक मैनेज किया है, इसकी वजह से इनमेट्स को अब रहने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। नेक्स्ट टॉपिक है that is COVID nineteen vaccination से रिलेटेड। कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन का सेकंड और third phase, already first phase तो पहले हो गया था, सेकंड फेज शुरू हुआ राजस्थान में 1 मार्च 2021 को। इसमें 60 साल से ज़्यादा उम्र के लोग और साथ में जो कोमॉर्बिडिटीज से ग्रसित थे, मतलब जैसे कैंसर, डायबिटीज़, कोई और प्रॉब्लम हो, तो उन लोगों को ट्रीटमेंट देने की बात की गई थी। इसमें आप देखोगे प्राइवेट हॉस्पिटल्स में ढाई सौ रुपये पर वैक्सीन के हिसाब से चार्जेस के लिए प्राइवेट हॉस्पिटल्स में भी वैक्सीनेशन फैसिलिटी स्टार्ट कर दी गई थी। थर्ड फेज की अगर बात करें तो 1 अप्रैल 2021 से शुरू हो गया थर्ड फेज, जो इसी महीने शुरू हुआ, और इसमें आप देखोगे 45 साल से ज़्यादा उम्र के जो भी लोग हैं उनको वैक्सीनेशन के लिए एलिजिबल कंसिडर कर लिया गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is भिवाड़ी से रिलेटेड। भिवाड़ी में भी न्यू या फिर ग्रेटर, दोनों में से जो भी नाम आप यूज़ करना चाहो या एग्जाम में जो भी आए आप समझ जाना। न्यू या ग्रेटर भिवाड़ी की बात करें तो देखो राजस्थान गवर्नमेंट ने न्यू इन्वेस्टमेंट रीजन के तौर पे भिवाड़ी को इनॉग्रेट किया है, एक तरीके से अपनी तरफ से प्रस्ताव दिया है, प्रपोजल दिया है, इनॉग्रेशन का नहीं, प्रपोजल दिया है। तो बेसिकली अगर आपसे पूछे कि न्यू इन्वेस्टमेंट रीजन के तौर पे अभी राज्य सरकार के द्वारा कहां पर कोशिशें की जा रही है, कौन सा एरिया टारगेट किया गया है, तो वो है न्यू ग्रेटर भिवाड़ी। दोनों में से न्यू या भिवाड़ी ग्रेटर में दोनों में से कोई एक आएगा, ठीक है। यहां पर investment region that means industrial investment तो आएगा ही, पर साथ में इंटीग्रेटेड टाउनशिप को भी प्रमोट किया जाएगा। मतलब जो एंटरप्रेन्योर्स है वहाँ पर जो लोग भी इन्वेस्ट करेंगे उनके रहने के हिसाब से भी इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, मतलब टाउनशिप रहने के लिए कॉलोनीज भी काटी जाएंगी। आप देखोगे फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन ने 520 करोड़ रुपए का अपना प्रपोजल दिया इस न्यू ग्रेटर भिवाड़ी इंडस्ट्रियल या फिर आप कह सकते हो न्यू इन्वेस्टमेंट रीजन के लिए। आप देखोगे कि ये जो टाउनशिप प्लान है ना, ये सारा का सारा ये रीजन ये डेवलप किया जा रहा है कहाँ पे, नीमराना के पास में, ये भी आप ध्यान रखें। अच्छा, भिवाड़ी है वो देखो इंडस्ट्रियल पॉइंट ऑफ व्यू से ऑलरेडी बहुत सिग्निफिकेंट रोल प्ले करता है राजस्थान की अगर बात करें पर्टिकुलरली, और इंडिया की बात करें जनरली, ठीक है। तो इसमें दिल्ली मुंबई जो एक्सप्रेस वे निकलता है वाया बड़ौदा, वो भी देखो भिवाड़ी के पास से निकलता है। सिमिलरली दिल्ली जयपुर जो हाईवे है एन एच फोर्टी एट, ये भी इधर पास से ही निकलता है। तो आप देखो बिल्कुल सेंटर में है, कहने का मतलब कनेक्टिविटी कितनी अच्छी अवेलेबल है वो हमें देखनी है। तो देखो कनेक्टिविटी जहाँ पर अच्छी होती है वो रीजन इंडस्ट्रियल एरिया के तौर पर डेवलप होने में ज़्यादा मुश्किलों का सामना नहीं करता, ईजिली डेवलपमेंट हो सकता है वहाँ पे। ऐसे ही डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर की बात करें तो रेलवे साइडिंग टर्मिनल्स यहाँ पे बहुत डेवलप किए जा रहे हैं। इससे क्या होगा कि केवल मालगाड़ियाँ आती जाती रहती हैं डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर से, ठीक है। तो वहाँ पर रेलवे ट्रैक के साइड में साइड लाइंस और क्रिएट कर दी, इससे क्या होगा कि साइड में ट्रेन्स पार्क की जा सकती हैं, लोडिंग अनलोडिंग ईजिली की जा सकती है। ऐसे ही एयर कनेक्टिविटी की फैसिलिटी भी है कि यहीं पर भिवाड़ी के पास में कोट कासिम है, राइट, वहीं पर ग्रीन फील्ड इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी डेवलप होने का रास्ता बिल्कुल क्लियर हो चुका है। That means green field international airport का मतलब, ग्रीन फील्ड का मतलब होता है बिल्कुल शुरुआत से नए सिरे से शुरू करना। और अगर आपके सामने कहीं ब्राउन फील्ड लिखा हुआ है, इसका मतलब पहले उस पर्टिकुलर एरिया में डेवलपमेंट का काम हो रहा था पर बीच में रुक गया और अब उस रुके हुए काम को कुछ सालों बाद में फिर से रिवाइवल मिला है, तो वो तो हो जाता है ब्राउन फील्ड। और बिल्कुल जीरो से फ्रॉम द स्क्रैच, ठीक है, अगर डेवलपमेंट शुरू होता है किसी भी एयरपोर्ट का तो उसको ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट बोला जाएगा। तो कोट कासिम में न्यू या फिर ग्रेटर भिवाड़ी का ये जो इंटीग्रेट, ये न्यू इन्वेस्टमेंट रीजन को प्रमोशन देने के लिए एयरपोर्ट डेवलप किया जा रहा है। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है दैट इज स्वच्छता सर्वेक्षण। जो 13 फरवरी 2021 को फाइनल रिपोर्ट आई, उसमें जयपुर को फिर से ODF plus plus category में रखा गया है। देखो, स्वच्छता सर्वेक्षण, स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत मिशन, ये जब 2014 में 2 अक्टूबर से शुरू हुआ था, उसके बाद में स्वच्छता सर्वेक्षण एक तरीके से आप कहोगे एग्जामिनेशन है कि कौन सा डिस्ट्रिक्ट, कौन सी कॉलोनी, कौन सी लोकेलिटी अच्छे से परफॉर्म कर पा रही है, और उस परफॉर्मेंस को कैटेगराइज किया जाता है ODF, ODF plus और ODF plus plus. ODF का मतलब हो गया open defecation free, ODF plus का मतलब हो गया कि कोई भी अर्बन एरिया में अगर आप देखो कि वहाँ पर एक भी सिंगल, मतलब इवन अ सिंगल इंडिविजुअल आपको नहीं मिलता है कि वो ओपन, ओपन स्पेसेस में यूरिनेशन कर रहा है, मतलब पेशाब करता हुआ मिल रहा है, तो ODF प्लस उसको बोल देंगे। और ODF प्लस प्लस अगर कैटेगरी किसी सिटी या किसी, अ, लोकेशन को मिल रही है, दैट मीन्स कि जो फीकल स्लज है या जो सेप्टेज होता है, जो सिवर लाइन में जो कचरा, गंदगी या जो ह्यूमन एक्सक्रेटा है या फिर जो भी कचरा एक साथ हो रहा है, उसको सेफली मैनेज किया जा रहा है, ट्रीट किया जा रहा है, तो उस सिटी को, उस लोकेशन को ODF plus plus category दे दी जाती है। दैट मीन्स कि कोई भी सीवेज या फिकल स्लज या फिर सेप्टेज या सीवेज, ये अगर आप ओपन स्पेस में या कोई वाटर बॉडी में आप रिलीज नहीं कर रहे हो, बजाय वाटर बॉडी में रिलीज करने के आप उसको ट्रीट कर रहे हो प्रॉपरली, प्रॉपर मैनेज कर रहे हो, तो उस सिटी को मिल जाता ODF plus plus category में डाल दिया जाता है। तो स्वच्छता सर्वेक्षण में जयपुर को फिर से ODF plus plus में रखा गया है। This is the news. Next is, अभी रिसेंटली आप देखोगे Marwar regional tribal development board ये स्टैब्लिश किया गया है, ठीक है, newly constituted Marwar regional tribal development board, जिसको माडा बोला जाएगा, MADA, आप याद रखना MADA, माडा। इसका हेडक्वार्टर कहां पर होगा, तो वो आपको आंसर देना होगा जोधपुर में, ठीक है। और ये जो राजस्थान गवर्नमेंट का डिपार्टमेंट ऑफ ट्राइबल डेवलपमेंट है उसके अंडर फंक्शन करेगा, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमने सेकंड सेक्शन में, अ, सेक्शन में भी देख ली है, जिसमें फरवरी से रिलेटेड चीज़ें हम देख रहे हैं। और नेक्स्ट वीडियो आपको जल्दी ही मिलेगा, नोट्स की इन्फॉर्मेशन शुरुआत में मिली गई है। Okay, thank you very much for watching this video and following Gargi classes. Gargi classes को प्रमोट करो, सब्सक्राइब कराओ, जिससे कि और ज़्यादा मोटिवेशन मिले और, और अच्छे से आपकी प्रिपरेशन में मैं हेल्प कर पाऊँ, आपकी Gargi Classes आपकी हेल्प कर पाए। और हाँ, एक चीज़, अगर आपको अपनी वोकेबलरी इंप्रूव करनी है तो आजकल वोकेबलरी के वीडियोज़ भी डाले जा रहे हैं, शाम को साढ़े चार से पाँच के बीच में आता है, तो इंडियन एक्सप्रेस की इंपॉर्टेंट वोकेबलरीज को वहाँ पे डिस्कस किया जाता है, तो आप फॉलो कर सकते हो उस वीडियो, वीडियो सीरीज़ को भी, ठीक है। तो thank you very much for watching this video.